और मैं अवान करता हूँ मेरे राष्ट वक्त वियोस भीर विवाव से कि जहां भी इस प्रकार के देश के गदार दिखते हैं उनको ढूंड ढूंड के मारा जाए और मारा भी जाए जोश में जोश में जो ब्योशी के आलत में अगर कोई घटना करेगा उसमें हमारी कोई चार दारों को मारेगा उसके हम साथ खड़े रहेंगे मैं आवान करता हूँ पुरे प्रदेश के उगवाव से कि जहां जहां इस प्रकार के आतंकी दिखे उनको ढूंड ढूंड कर मारा जाए और खंडवा में भी इस प्रकार के अगर आतंकी घटना है तो सुनलो आतंकिय तुमको चेतावनी देता राष्ट वक्त एक लिए जित्याहए कि के रही घंदवा छोड़ो अंध्यप्रदेश चोड़ merciful één ऑर में देश चोड़ो तुमको जिस देश से प्रेम है इस देश में लगावे उस देश में जाओ बसो उसकी लड़ाइ लणने में तुम उसके हिस से दार बनो हम पर यहां पर आकर इस पावन भूमी पर इस हिंदुत्व की इस प्राष्टिय पावन भूमी पर अराजयक्ता फेलाने का तुमको कोई अधिकार नहीं है आज जो जंडे है यह हमारा देश आतंक के समर्थन नहीं करता पूरे देश नहीं पूरे विश्वन ने देखा है कि इसराइल पर जो हमला हुआ था वह एक आतंकी हमला था और आतंकीयों ने वहां के जो निर्दोश नागरिक थे एक सो तीस चालीक्स उनको अपने कपजे में ले लिया था और उनको धीरे धीरे करमबत दमार रहे थे और आतंकी अनेक संगठन इसराइल के समर्थन में खड़े थे कुछ समय पहले केरल में भी विदान सबाचुलाओं के पहले एक रेली हमास के समर्थन में निकाली गई थी उस हमास के समर्थन में जो रेली निकाली गई उसमें भी फिलिस्तिन के समर्थन में जंडे लगे थे लेकिन उनका विचार भारत को तोड़ना उसमें एक हमास के बड़े कमांडर ने भारत को तोड़ने के लिए भारत में अराजकता पहलाने के लिए लोगों से मुसल्मानों से आवहान किया था और ये उसी आवान का परिणाम है कि जगजगए इस प्रकार के अराज़क घटनाय कर रहे है हनुबा का यूवा में तुमको छोड़ने वाला नहीं है जोस में और होस में धुन धुन के मारेगा